पिछले साल अपने अंगूर की बेल में हमने जैसे एक्सपर्ट्स कटिंग करते हैं या जैसे वाइन या जो वाइन बनाते हैं वो लोग कटिंग करते हैं या जो अंगूर की खेती करते हैं, उसी हिसाब से हमने कटिंग की और उसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट हमें मिले। तो आइए मैं इस वीडियो में शेयर करूँगा आपसे उसी कटिंग करने का तरीका। नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं Gautam एडी वीट ग्रास से और आप हमारे YouTube channel Shashi and Gautam kitchen gardeners पर। हमारी अंगूर की बेल चार साल पुरानी है और ये जितनी ब्रांचेज आप देख रहे हैं हमारे पिछले साल की जो ग्रोथ थी वो ब्रांचेज हैं। इस अंगूर की बेल को हमने छः से आठ फीट ऊपर बांस की छप्पर के ऊपर अलाउ किया है ग्रो करने के लिए और उस छोटी सी जगह में हमें पिछले साल काफ़ी ज़्यादा अंगूर मिले। तो इसका जो क्रेडिट मैं देता हूँ, एक तो जो अच्छी खाद हमने डाली थी, न्यूट्रिशन हमने इसमें दिया था वो तो है ही है, प्लस जो कटिंग करने का जो तरीका था उससे भी ये जो संभव हुआ कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे साइज़ के अंगूर मिले। इस वीडियो का टॉपिक है अंगूर की 3G cutting, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा अंगूर में 3Gcutting नहीं होती है। ये सिर्फ एक तरीका था कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और इसमें जो सही तरीका बताया है angoor ki cutting करने का, जिससे आपके यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे साइज़ के अंगूर हो सके, उसको सीख सकें। ये कटिंग बहुत ही आसान है। इसमें सिर्फ आपको ये समझना है कि जो आपकी दो साल पुरानी ब्रांच है, आपका जो अंगूर का पेड़ है उसमें जो ब्रांच आप देख रहे हैं उसमें जो दो साल पुरानी ब्रांच है उससे जो नए शूट निकलेंगे उसी के ऊपर आपके फ्लावर आएंगे जो कि अंगूर में कन्वर्ट होंगे। दूसरी चीज़ जो आपको इसमें समझनी है कि आपको अपने पेड़ को थिन करना है, यानी कि इसमें जो नंबर ऑफ ब्रांचेज आप अलाउ करेंगे वो कम करनी, जिससे कि कम ब्रांचेज निकलेंगी लेकिन उसमें जो फूल लगेंगे वो फल में भी कन्वर्ट होंगे, गिरेंगे नहीं और उनका जो साइज़ होगा फ्रूट का वो काफ़ी बड़ा होगा। तो हम लोग थिनिंग करेंगे और अलाउ करेंगे सिर्फ जो दूसरे साल की ब्रांच से उससे शूट निकालना। तो ये देखते हैं कैसे करते हैं। आप ये जो मोटी स्टेम देख रहे हैं इससे जो ग्रोथ हुई है ये आपकी पिछले साल की ग्रोथ है, लेकिन ये जो मेन स्टेम है ये अपने आप में मेरी तीन साल पुरानी हो गई है। तो यानी कि इस स्टेम से जो भी आप नई ग्रोथ निकलने अलाउ करेंगे उसमें आपके जो फ्लावर लगेंगे और उसमें फ्रूट निकलेगा। तो जो आप ये ब्रांच देख रहे हैं तो इसमें हम लोग गांठें गिनेंगे, नॉट गिनेंगे और ये जो ब्रांच निकली हुई है उसके करीब दो या तीन नॉट के बाद हम इसको कट कर देंगे। जो लोग अंगूर की खेती कर रहे हैं इसके फ्रूट बेचने के लिए या वाइन बनाने के लिए, वो अपने आप पे जो ग्रोथ होती है, पुरानी ग्रोथ होती है, उसमें केवल एक नॉट छोड़ते हैं, लेकिन हम लोग दो या तीन नॉट छोड़ेंगे क्योंकि हम लोग अपने चांसेस बढ़ाएंगे कि जो नई ग्रोथ हो पहले में ना हो तो दूसरे तीसरे में हो सके। अगर बाद में ज़्यादा ग्रोथ होती है तो हमारे पास हमेशा ऑप्शन रहेगा कि जो ज़्यादा ग्रोथ है उसको हटा दें और केवल जो लिमिटेड ग्रोथ हमें चाहिए अपने फ्रूट्स को ज़्यादा अच्छा बड़ा करने के लिए उतने ही रखें। तो पूरे पेड़ में हमें यही प्रिंसिपल, यही तरीका फॉलो करना है। मेन ब्रांच जो आपके देख रहे हो तीन साल पुरानी, उससे जो ग्रोथ हुई है उससे जो हमने गिननी है एक या दो या तीन जितनी भी आपको गांठें या नॉट रखनी है उतनी नॉट छोड़ के उसके आगे कैसे कट कर देना है। तो बेसिकली आपको जो पेड़ की शेप हो जाएगी वो जो मेन स्टेम पुरानी तीन साल पुरानी है उससे आपके छोटे छोटे आप देखेंगे जब पूरी कटिंग होने के बाद में तो आपको शूट दिखेंगी, जिससे हम उम्मीद करेंगे कि आपकी जो नई ग्रोथ आएगी और उस नई ग्रोथ में फ्रूट लगेंगे।
ये काम आपको अभी तुरंत करना है। वैसे तो इसको मार्च के शुरू में ही कर लेना चाहिए था, लेकिन अभी भी जो ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुई होगी आपके पेड़ में तो अभी आप करेंगे तो आपकी जो नई ग्रोथ बनाने में जो पेड़ की एनर्जी है वो वेस्ट नहीं जाएगी। दूसरी चीज़ इस कटिंग में आपको जो ध्यान में रखनी है वो स्पेसिंग। जो दो ब्रांचेज आपने छोड़ी हैं उसके बीच में करीब आपकी मुट्ठी बराबर जगह होनी चाहिए, ऐसा थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए, जिससे कि आपका खाने के लिए, हवा के लिए और धूप के लिए उनको आपस में कंपटीशन ना करना पड़े। क्योंकि जब ये चीज़ नहीं होती तभी आप उम्मीद कर सकते हैं आपके यहाँ पे जो फ्लावर हैं वो फ्रूट में कन्वर्ट होंगे, उनका साइज़ भी काफ़ी अच्छा होगा। फ्रूट का और गुच्छे का दोनों का साइज़ आपका काफ़ी बड़ा होगा। प्रॉपर स्पेसिंग आपके लिए इसलिए भी ज़रूरी है कि आपके जो फ्रूट्स हैं बनने के बाद में अगर उनको धूप नहीं मिलेगी तो वो पकते नहीं हैं। आपका अंगूर एक ऐसा फल है जो ब्रांच में ही पकता है, पेड़ पे ही पकता है। अगर उसको आप कच्चे में तोड़ लेंगे तो चाहे फिर आप उसको कितनी देर स्टोर करके रखें या कोई केमिकल भी डालें तो वो आपका आम की तरह या केले की तरह पक के मीठा नहीं होता है। अगर अंगूर की कटिंग अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो काफ़ी चांसेस है कि आपको लगे कि इस तरह कटिंग करने से आपका जो सारा पेड़ है वो बर्बाद हो जाएगा और आप उसको शायद ना करना चाहें, लेकिन आप मुझ पर बिलीव कर सकते हैं। काफ़ी रिसर्च करके मैं आपके पास में पूरी जानकारी लाता हूँ और इसी तरीके से आपके जो वाइन बनाने वाले जो खेत होते हैं अंगूर के, उसमें कटिंग की जाती है। जो फसल लगाते हैं, जो अंगूर बेचते हैं, वो लोग भी इसी तरह से कटिंग करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अपने यहाँ पे अच्छी क्वालिटी के अंगूर लेते हैं। तो आप निश्चिंत होकर ये कटिंग अपने यहाँ कर सकते हैं। तो यही तरीका अपनाते हुए दो साल पुरानी जो ग्रोथ है उसकी एक नोड या दो नोड या तीन नोड अपने हिसाब से आप छोड़ के पूरे पेड़ की कटिंग कर लेंगे। आप एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं, किसी पे एक नोड के बाद कटिंग कर ले, किसी ब्रांच पे आप दो या तीन के बाद कर ले और रिजल्ट देखें इसका रिजल्ट क्या आता है। गार्डनिंग में नई चीज़ें करने से हमें घबराना नहीं चाहिए। जब तक हम लोग नया कुछ नहीं करेंगे तो नया कुछ सीखेंगे भी नहीं। आप लोग शायद जानते हैं कि मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि जो भी कटिंग टूल आप इस्तेमाल करेंगे उसको स्पिरिट से या फ्लेम के ऊपर, आग के ऊपर रख के गर्म करके उसको जो उसके अंदर में बैक्टीरिया हैं, वायरसेस वगैरह हैं, उनको हटा लेंगे, जिससे कि आपका जो कट हुआ एरिया है वहाँ पे कोई डिजीज़ ना आ पाए। जिस तरह के आप देख रहे हैं, हमने पिछले साल की जो सारी ग्रोथ थी वो पूरी की पूरी हटा दी है। अब पेड़ के ऊपर आप छोटे छोटे शूट्स दिख रहे हैं जो दो साल पुरानी शूट्स हैं और उसके अंदर से आपकी नई ग्रोथ निकलेगी, उसी पे फ्लावर लगेंगे, उसी पे आपके फ्रूट लगेंगे। थोड़ा सा देखने में आपको ज़रूर ये काफ़ी हार्श कटिंग लग रही होगी, लेकिन जैसे मैंने पहले आपको बताया, इसी तरह से जो आपके वाइन यार्ड्स हैं या जो जहाँ पे फसल ली जाती है अंगूर की, इसी तरह से कटिंग की जाती है और इसी तरह से आपको जो बाज़ार में आपको क्वालिटी बड़े बड़े अंगूर दिखते हैं, बड़े बड़े गुच्छे दिखते हैं, इसी तरह से लिए जाते हैं। तो ये था आज का वीडियो कि आप अपने यहाँ पे अंगूर की बेल में सही तरीके से किस तरह से कटिंग कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अंगूर ले सकते हैं। मेरी वेबसाइट पे अच्छी क्वालिटी के फर्टिलाइजर्स जो डाल के अपने यहाँ पे अंगूर या दूसरे जो आपके प्लांट्स हैं उसमें अच्छी उपज ले सकते हैं, अवेलेबल हैं, काफ़ी अच्छे दाम पे अवेलेबल हैं। बहुत से लोग आप में से जाके वहाँ पे ऑलरेडी परचेज़ कर रहे हैं, उन सबको मेरा मैनी मैनी थैंक्स. तो आज के इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, एक नई जानकारी के साथ में। तब तक मेरा Shashi का आप सबको नमस्कार।